Hello everyone, welcome to our YouTube preparation channel. दोस्तों मैं रुबेल और मैं आज आप सबके सामने B.Ed Admission Test 2022 का Assam university silchar का सॉल्व क्वेश्चन पेपर लेके आया हूँ। सो वीडियो शुरू करने से पहले बोल रहा हूँ, जिन्होंने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। और देखो, online classes शुरू हो गया for B.Ed entrance Assam university silchar 2024 के लिए। सो, आप में से जो इंटरेस्टेड और एलिजिबल कैंडिडेट है वो ज्वाइन करना चाहते हैं क्लास, तो आपको monthly fees two hundred rupees pay करना होगा और वन मंथ का two hundred rupees advance pay करके इसका screenshot मुझे watsapp नंबर पे भेजना होगा। सो, कैसे पे करोगे? पे करने के लिए आपको फ़ोनपे, जीपे या पेटीएम से nine one zero one four six seven six five three इस नंबर पे पे करके इसका screenshot मेरे watsapp नंबर पे भेज देना। मेरा watsapp नंबर है nine one zero one four six seven six five three, ताकि मैं आपको ग्रुप में ऐड कर सकूँ। सो, शुरू करते हैं आज का जो पहला क्वेश्चन, यानी ये देखो सेक्शन ए, इसमें Teaching Aptitude, इसमें कितना मार्क है? ट्वेंटी मार्क्स। सो कोई भी एग्जाम देने से पहले आपको मतलब उस कह सकते हैं उस जो एग्जाम है उसका प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर देखना होगा, इससे आपको पता चलेगा किस टाइप का क्वेश्चन रहता है। So number one question, a teacher who is not able to draw attention of his student should. कोई अगर टीचर देखो अपना मतलब कह सकते हैं क्लासरूम में जा रहा है, उसके बाद बच्चों का अटेंशन ड्रॉ नहीं कर पा रहा है, बच्चे इधर चिल्ला रहे, ये मतलब समझ नहीं रहे, इधर दूसरा बात कर रहा है, तो, तो टीचर क्या करेंगे तब? Option A, evaluate his teaching method and improve it. Option B, resign from the post. Option C, find fault of his people. Option D, start dictating. So कौन सा राइट आंसर होगा? इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए, यानी इवालुएट हिज टीचिंग मेथड। वो अपने खुद के टीचिंग मेथड को इवालुएट करेगा और इम्प्रूव करेगा, ठीक है। वो मतलब पता करेगा किस लिए बच्चे मतलब अटेंशन नहीं कर पा रहे क्लास पे, तो कुछ तो खामियां होगा टीचर पे, सो इसलिए वो खुद का टीचिंग को इवालुएट करेगा, साथ ही साथ इम्प्रूव भी करेगा, ठीक है। उसके बाद देखो ऑप्शन बी जो है रिजाइन फ्रॉम द पोस्ट, तो पोस्ट से तो रिजाइन नहीं करेगा कोई भी। Find fault of his people, मतलब स्टूडेंट का तो फॉल्ट हम लोग निकाल नहीं सकते एज ए टीचर। उसके बाद स्टार्ट डिक्टेटिंग, सो डिक्टेट भी नहीं कर सकते क्योंकि अभी डेमोक्रेसी है, सो क्लासरूम में भी डेमोक्रेसी मेंटेन होना चाहिए। So option A is the correct answer. Question number two, the quality of teaching can be assessed by. Teaching का क्वालिटी कैसे असेस करोगे? रिजल्ट इन एनुअल एग्जामिनेशन ये तो नहीं होगा, क्योंकि मतलब बस एनुअल एग्जामिनेशन में रिजल्ट देख के मतलब आप लोग असेस नहीं कर सकते हो, या attendance of the student, so ये भी आप लोग मतलब बस अटेंड हो, लेकिन क्या करेंगे वो लोग क्लास पे मतलब वो नहीं करेंगे, अटेंशन नहीं देंगे, उसके बाद अच्छे से पढ़ेंगे नहीं, तो अटेंडेंस का फ़ायदा नहीं होगा। तब जब मतलब कह सकते हैं अटेंडेंस होंगे, अटेंडेंस होंगे, उसका अटेंडेंस हंड्रेड परसेंट होगा, उसके बाद क्वालिटी भी होगा, उसके बाद पढ़ाई भी अच्छे से होगा।
So option C देखो साइलेंस इन द क्लास, तो क्लासरूम में चुप रहना ये भी तो गलत है। सो ऑप्शन सी भी गलत है। सो राइट आंसर होगा option D, quality of interaction of the student in the class. जो इंटरेक्शन करेंगे, इंटरेक्ट करेंगे कह सकते हैं एक दूसरे के साथ, टीचर के साथ या सब्जेक्ट मैटर के साथ, मतलब इंटरेक्ट होगा, तो वही इंटरेक्शन मतलब इससे पता चलेगा कि क्वालिटी ऑफ टीचिंग कैसा है। So option D is the correct answer. Question number 3, effective teaching means all of the following except. Effective teaching सब है लेकिन कौन सा नहीं है? A teacher find fault in the student, यही गलत है क्योंकि टीचर मतलब कभी भी स्टूडेंट का फॉल्ट नहीं निकाल सकता। So option A is the correct answer. बाकी देखो a teacher teachers in enthusiasm, ये सही है। उसके बाद teacher put the emphasize more on teaching than the class control, बस क्लास कंट्रोल करो लेकिन टीचिंग ना हो ये तो नहीं है। सो इसमें बोला गया एम्फेसाइज ज़्यादा देना है teaching rather than class control. उसके बाद ऑप्शन डी देखो, a teacher is interested in making of the subject matter understood rather than completing the course. बस कोर्स कंप्लीट करना ये नहीं है, टीचर का मतलब मेन क्या काम होना चाहिए वो सब्जेक्ट मैटर बच्चे समझ पाए वैसे ही पढ़ाए। सो बाकी सब करेक्ट है। So option A is the right answer. Question number 4, which of the following is not a characteristic of the good achievement test. जो गुड अचीवमेंट टेस्ट का कौन सा कैरेक्टरिस्टिक नहीं है? रिलायबिलिटी तो रिलायबल होना चाहिए, उसके बाद ऑब्जेक्टिविटी कुछ ऑब्जेक्टिव होना चाहिए, एम्बिग्यूटी नहीं होना चाहिए। So option C is the correct answer. बाकी वैलिडिटी होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर 5 जो कि आज का लास्ट क्वेश्चन है, learning objective means. Learning objective means learning experience, concise outcome, academic achievement या intended learning outcome. So option D is the correct answer, intended learning outcome. So आज के लिए इतना ही। Thank you so much. आप लोग इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो और online class ज्वाइन कर लो जल्दी से जल्दी। Thank you so much.